हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से dls news चैनल पर। तो आज तारीख हो गई 30 नवंबर 2021, दिन मंगलवार, और बात करते हैं आज के मुख्य समाचार और today breaking news के अपडेट वीडियो में। नजर डालते हैं देश भर की तमाम बड़ी खबरों पर। सबसे पहले कुछ ताजा समाचार सुर्खियां, headlines news. देखिए, एलआईसी को RBI से कोटक bank में हिस्सेदारी बढ़ाकर 9.9 प्रतिशत करने की मिली मंजूरी। भारतीय स्टेट bank SBI के बाद एक और सरकारी bank पर भारी जुर्माना लगा। RBI ने यूनियन bank ऑफ इंडिया पर बैंकिंग रूल्स के उल्लंघन के चलते एक करोड़ रुपए का लगाया जुर्माना। Omicron कोरोना वेरिएंट के चलते उच्च जोखिम वाले देशों से केरल आने वाले लोगों के लिए सात दिवसीय क्वारंटीन अनिवार्य होगा। मुकेश अंबानी के भाई अनिल अंबानी को लगा बड़ा झटका। भारतीय रिजर्व bank RBI ने किया रिलायंस कैपिटल के बोर्ड को भंग। दरअसल अनिल अंबानी की कंपनी को RBI ने अपने कब्जे में ले लिया। रिलायंस कैपिटल का बोर्ड भी खारिज हो गया। bank ऑफ महाराष्ट्र के पूर्व ईडी बने नए प्रशासक। वहीं देखिए एक आंकड़ा, पिछले तीन साल में देश में हुए एक आतंकवादी हमले, एक सौ सतहत्तर जवान शहीद हुए। राज्यसभा में सरकार ने दी जानकारी। विवादास्पद कृषि कानून वापस लेने का विधेयक संसद में हंगामे के बीच हुआ मंजूर, राष्ट्रपति के पास सिग्नेचर के लिए भेजा गया। सरकार के पास बिटकॉइन को करेंसी के रूप में मान्यता देने का कोई प्रस्ताव नहीं है, देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा। वहीं कोरोना मृतकों के परिजनों को मुआवजा देने के लिए सरकार बनाएगी एक और नया पोर्टल, केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दी जानकारी। वहीं बढ़ते प्रदूषण पर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को कहा कि निर्देश लागू नहीं हुए तो बनाएंगे टास्क फोर्स। सेंट्रल विस्टा निर्माण कार्य पर केंद्र से भी मांगा जवाब। आज उनतीस नवंबर को महाराष्ट्र दौरे पर जाएंगी टीएमसी की प्रमुख ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे और पवार से करेगी मुलाकात। वहीं देखिए बड़ी खबर, वैक्सीन बना वर्ड ऑफ द ईयर, यानी कि वैक्सीन शब्द जो है इस साल का सबसे ज्यादा सर्च करने वाला शब्द बन गया। 2020 के मुकाबले साल 2021 में 601 प्रतिशत ज्यादा सर्च किया गया वैक्सीन को। डेटाबेस में हर दिन ये टॉप पर रहा। मौसम विभाग का कहना है कि उत्तर भारत में बढ़ सकती है ठंड, अगले कुछ दिनों में भारी बारिश की संभावना है। प्रदूषण का लेवल भी कम होगा। दरअसल जम्मू कश्मीर में पहाड़ों पर बर्फबारी के चलते पारा माइनस में चल रहा है और इसके कारण देश भर के कई राज्यों में, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश समेत अधिकांश राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी है। अगले 24 घंटे ठंड और ज्यादा बढ़ेगी। मौसम विभाग का कहना है कि 30 नवंबर से 2 दिसंबर तक कई बदलाव होंगे। दिल्ली, आंध्र प्रदेश समेत कई राज्यों में होगी बारिश। आगे मौसम समाचार थोड़ा और विस्तार से जानेंगे। वहीं देखिए बड़ी खबर, देश भर के पच्चीस हजार साधु संतों को एक जगह बुला रहे हैं प्रधानमंत्री narendra modi. दरअसल तेरह दिसंबर को काशी विश्वनाथ धाम का प्रधानमंत्री लोकार्पण करने जा रहे हैं और इस दौरान देश भर के साधु संतों को पत्र लिखकर काशी आने का न्योता दिया PM Modi ने। Omicron वेरिएंट से प्रभावित अफ्रीकी देशों का रक्षक बनेगा भारत, कोरोना वैक्सीन सहित कई सारे मेडिकल उपकरण कराएगा मुहैया। एयर इंडिया के बाद प्राइवेट हाथों में गई एक और कंपनी, सरकार ने सीईएल को 210 करोड़ रुपए में बेचने की दी मंजूरी।
वहीं इंडियन रेलवे की तरफ से ऑनलाइन टिकट बुकिंग के लिए आईआरसीटीसी ने कुछ नए नियम बना दिए हैं, आगे विस्तार से चर्चा करेंगे इस पर। अगर आप भी पेटीएम चलाते हैं तो पेटीएम पेमेंट्स bank ने भी पेटीएम ट्रांजिट कार्ड लॉन्च कर दिया और इससे आपको क्या फायदा मिलेगा थोड़ा जानेंगे विस्तार से। वहीं देखिए बड़ी खबर, एटीएम कार्ड से कैश निकालने के भी नियम बदल गए हैं, नए नियम जान ले वरना आपका भी पैसा अटक सकता है। विस्तार से मैं आपको बताऊंगा कि क्या कुछ new rules एंड रेगुलेशंस लागू हुए हैं। वहीं देश भर की आज की 50 बड़ी ही इंपॉर्टेंट यानी कि काम की महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालेंगे इस वीडियो में। सरकार की तरफ से कुछ बड़े ऐलान आ रहे हैं, आम आदमी के लिए जानने वाली महत्वपूर्ण खबरें हैं, सो वीडियो को ध्यान से पूरा देखते रहिएगा। देखिए बड़ी खबर, स्कूल कॉलेज के 100 मीटर परिधि में सिगरेट, तंबाकू, गुटखा बेचा तो खैर नहीं। उत्तराखंड राज्य से ये नियम की शुरुआत होने जा रही है। अब स्कूलों के आसपास 100 मीटर के दायरे में सिगरेट, गुटखा, तंबाकू वगैरह नहीं बेच पाएंगे। वह देखिए नए साल के पहले विदेश यात्रा भी प्लानिंग बन रही है PM Modi की। अगले साल जनवरी में यूएई जा सकते हैं प्रधानमंत्री narendra modi. दुबई एक्सपो में इंडियन पवेलियन भी जाएंगे। वह देखिए इंडियन रेलवे को लेकर अपडेट है कि देश में पहली बार मिट्टी के पहाड़ के नीचे रेलवे बना रहा सबसे लंबी सुरंग। जानकारी के लिए बता दूं ये सुरंग इम्फाल को गुवाहाटी से रेल मार्ग से जोड़ने के लिए बनाई जा रही है। इम्फाल मणिपुर में है और गुवाहाटी असम में है। जिरीबाम से इम्फाल तक 111 किलोमीटर लंबी रेल लाइन का निर्माण चल रहा है और इसी के बीच में ये सुरंग बनाई जा रही है। इंडियन रेलवे को लेकर अपडेट है दोस्तों की ऑनलाइन ट्रेन टिकट बुकिंग के लिए अब मोबाइल नंबर और ईमेल का वेरिफिकेशन जरूरी है। दरअसल हाल ही में आईआरसीटीसी ने इस तरह के नए नियम लागू कर दिए हैं। अब अगर आप ऑनलाइन आईआरसीटीसी के पोर्टल से रेलवे टिकट बुक कराते हो ना, तब आपको अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना जरूरी होगा। वहीं रेलवे पर एक अपडेट ये भी आना कि ट्रेनों में मिलेगा डिस्पोजेबल कंबल और तकिया। दरअसल इसके अलग अलग सेट होंगे। एक किट में केवल कंबल मिलेगा जिसकी कीमत डेढ़ सौ रुपए होगी। वहीं डिस्पोजेबल बेड रोल लेते हो अगर आप पूरा तो यात्री को तीन सौ रुपए तक चुकाने पड़ेंगे। रेलवे की सर्दियों में यह नई सुविधा शुरू की गई है। वहीं देखिए बड़ी खबर, प्रदूषण के मार के चलते राजधानी दिल्ली में अगले आदेश तक निर्माण कार्य बंद रहेंगे और मालवाहक ट्रकों की एंट्री पर भी अभी बैन लगा रहेगा। गन्ने की खेती करने वाले किसानों को इस राज्य सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। तीन सौ पचपन रुपए प्रति क्विंटल गन्ने के दाम तय कर दिए हैं। दरअसल उत्तर प्रदेश के बाद अब उत्तराखंड सरकार ने भी गन्ना की कीमतों को बढ़ाने का ऐलान कर दिया है और उत्तराखंड में भी गन्ने का मूल्य अब तीन सौ पचपन रुपए सरकार ने कर दिया। किसान भाई लोगों के आंदोलन के बीच ये सरकार का वाकई में बहुत अच्छा फैसला है। वहीं देखिए पेटीएम के ग्राहकों के लिए अच्छी खबर है। पेटीएम पेमेंट्स bank ने लॉन्च किया ट्रांजिट कार्ड। इसका कहां और कैसे आप इस्तेमाल कर पाएंगे और आपको फायदा कैसे होगा, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं इस कार्ड को उन सभी मर्चेंट आउटलेट या ऑनलाइन वेबसाइट पर आप इस्तेमाल कर पाएंगे जो रुपे कार्ड को स्वीकार करते हैं। यानी कि ये रुपे कार्ड की ही तरह एक अल्टरनेट प्रीपेड कार्ड होगा। जिस तरह से आपका एटीएम कार्ड होता ना, वैसे अब आपको पेटीएम के अंदर वर्चुअल ट्रांजिट कार्ड मिलेगा और इसकी मदद से आप कहीं पर भी ऑनलाइन पेमेंट वगैरह कर पाओगे। और इससे फायदा आपको ये मिलेगा दोस्तों कि आपको अपनी ऑनलाइन एटीएम की डिटेल वेबसाइट पर कहीं पर भी डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इससे आपका बैंकिंग डेटा ज्यादा सेफ और सुरक्षित रहेगा। वहीं देखिए लाइफ सर्टिफिकेट को लेकर पेंशन भोगियों के लिए मोदी सरकार की बड़ी सौगात है। लॉन्च की चेहरा पहचानने वाली खास तकनीक। दरअसल आपको पता होगा कि जिन जिन भी लोगों को पेंशन मिलती है उनको हर साल अपना जीवन प्रमाण पत्र यानी कि लाइफ सर्टिफिकेट सरकार को देना जरूरी होता है, राइट। लेकिन अब सरकार इस तरह का सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी बना रही है जिसकी मदद से आप घर बैठे ही अपने चेहरे को आइडेंटिफाई करवा करके जीवन प्रमाण पत्र की फॉर्मेलिटीज को पूरा कर पाएंगे। यानी कि अब आपको फिजिकल लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये टेक्नोलॉजी लागू होने के बाद बस आप वीडियो कॉल की ही तरह अपने मोबाइल में चेहरा स्कैन करोगे और आपका लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट हो जाएगा। बहुत जल्दी ये सुविधा शुरू कर दी जाएगी। वहीं देखिए बड़ी खबर, आम आदमी पर फिर पड़ेगी महंगाई की मार। कल एक दिसंबर से ही देश में कई सारी चीजें महंगी होने जा रही हैं, जिसमें एक तो माचिस के रेटें बढ़ जाएगी। अब आपको माचिस एक रुपए में नहीं बल्कि जो नया माल आएगा वो आपको दो रुपए में माचिस की डिब्बी मिलेगी। वहीं भारतीय state bank SBI credit card के जरिए ईएमआई पर ट्रांजेक्शन को भी महंगा करने जा रहा है। यानी कि अब SBI के क्रेडिट कार्ड से ऑनलाइन शॉपिंग करने पर ईएमआई पर अब आपको निन्यानवे रुपए का प्रोसेसिंग चार्ज अलग से देना पड़ेगा। वहीं पंजाब नेशनल bank भी अपने सेविंग bank अकाउंट पर ब्याज दरों को घटाने जा रहा। अब आपको बचत खाते पर पॉइंट एक जीरो प्रतिशत ब्याज दर कम मिलेगी, जो पहले दो दशमलव नौ जीरो थी वो घटकर अब दो दशमलव आठ जीरो प्रतिशत ही मिलेगी। और खबर आ रही दोस्तों की एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमतों में भी बढ़ोतरी हो सकती है। तो ये कुछ चीजें एक दिसंबर से आपको महंगी देखने को मिलेगी। इसके अलावा भी साबुन, डिटर्जेंट वगैरह की कीमतों में भी हिंदुस्तान यूनिलीवर और आईटीसी लिमिटेड कंपनी जो है अपने पैकेट के दामों में बढ़ोतरी करने जा रही है। व्हील, सर्फ एक्सेल वगैरह, रिन, इन सब के दाम जो है एक दिसंबर से आपको कुछ बढ़े हुए मिलेंगे। तो ये चीजें एक दिसंबर से ही महंगी होने जा रही है। वहीं देखिए बड़ी खबर, एक बार दिखने वाले मैसेज के लिए यूजर से न ले कोई भी चार्ज। ट्राई ने मोबाइल बैंकिंग और पेमेंट सर्विसेज को यह प्रस्ताव दिया है। यानी कि नोटिफिकेशन की तरह अगर अब आपको पॉपअप में कोई मैसेज दिखाई देगा तो उसके लिए आपसे किसी भी तरह का चार्ज नहीं लिया जाएगा, फिर चाहे वो मैसेज बैंकिंग का हो या किसी भी और का हो। वहीं देखिए मध्य प्रदेश में बच्चियों से दुष्कर्म पर फांसी का विधेयक वापस लेगी मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार। दरअसल मध्य प्रदेश की राज्य सरकार ने इस तरह का अधिनियम बनाने के लिए विधानसभा में संशोधन अधिनियम बिल लगाया था, लेकिन केंद्र सरकार ऑलरेडी इस मसले पर केंद्रीय रूप में अधिनियम पारित करने जा रही है और इसीलिए मध्य प्रदेश गवर्नमेंट इस फैसले को वापस लेने जा रही है। वही देखिए रुपये का डिजिटल वर्जन लॉन्च किया जाएगा जल्द ही। डिजिटल करेंसी को बैंक नोट के तहत शामिल करने का प्रस्ताव भी मिल चुका है। सरकार ने इस बात को लेकर बयान दिया। यानी कि बिटकॉइन, डोगेकॉइन ये तो क्रिप्टो करेंसी है, लेकिन इन्हीं की तरह भारत में आपको बहुत जल्द RBI की ऑफिशियल डिजिटल करेंसी भी देखने को मिलेगी और जो उसी तरह से एप्लीकेबल होगी जैसे नोट चलते हैं ना वैसे ही। वही देखिए मध्य प्रदेश में अब गोचर की भूमि देने से पहले लेनी होगी अनुमति। दरअसल मध्य प्रदेश में अब गायों को चराने के लिए उपयोग की जाने वाली किसी भी सरकारी भूमि को अब विकास परियोजना के लिए देने से पहले अनुमति लेनी पड़ेगी। इसके लिए प्रस्ताव मध्य प्रदेश के गोपालन एवं पशु संवर्धन बोर्ड के पास भेजा जाएगा। ये एमपी सरकार का नया नियम है। वहीं किसान भाई लोगों को लेकर बड़ी खबर देखिए, किसान आंदोलन दो दिन में होगा खत्म। संयुक्त किसान मोर्चा ने चार के बजाय एक ही दिसंबर को बुलाई इमरजेंसी मीटिंग। और ऐसे में संयुक्त किसान मोर्चा की बुधवार को इमरजेंसी मीटिंग होने जा रही है और इसमें हो सकता है कि एमएसपी कमेटी को लेकर आंदोलन पर कोई फैसला लिया जाएगा। पहले इसकी तारीख चार दिसंबर तय की थी, लेकिन अब इसको एक दिसंबर पर ही किया जाएगा। और खबर आ रही है कि दो दिन में किसान आंदोलन खत्म हो सकता है, क्योंकि वैसे भी सरकार ने किसान भाई लोगों के तीनों कृषि कानून जो थे उनको तो वापस लेने का बिल पेश कर ही दिया। अब किसानों के पास कोई बहाना नहीं बचा है, तो बुधवार को अहम मीटिंग के बाद आंदोलन पूरी तरह से खत्म होने की भी संभावना है, क्योंकि ऑलरेडी तीनों कृषि कानूनों की वापसी पर संसद की मुहर लग चुकी है और अब माननीय राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने के बाद ये कानून पूरी तरह से वापस खत्म हो जाएंगे। अच्छा, कुछ एजुकेशनल खबरें देखिए आप फटाफट से। प्रश्न पत्र लीक होने के कारण उत्तर प्रदेश टीईटी परीक्षा स्थगित कर दी गई है। अब तक उनतीस लोग इस मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। वहीं देखिए पंजाब में बम्पर भर्ती भी शुरू होने जा रही है। शिक्षा विभाग में दस हजार आठ सौ अस्सी व स्वास्थ्य विभाग में चौंतीस सौ पदों को भरने की सरकार ने मंजूरी दे दी है। पंजाब के नए मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी की सरकार ने कल ही इन खाली पड़े पदों पर सरकारी भर्ती करने की तुरंत प्रभाव से मंजूरी दे दी है और जल्द ही डिपार्टमेंट की तरफ से इस पर विज्ञापन भी जारी कर दिया जाएगा। तो ऑफिशियल पीडीएफ नोटिफिकेशन आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। वहीं एजुकेशन पर और एक अपडेट देखिए, सीएमए इंटर और फाइनल की परीक्षाओं के लिए एडमिशन कार्ड जल्द ही जारी कर दिए जाएंगे। आईसीएमएआई आठ दिसंबर से इसके एग्जाम करवाएगा, उससे पहले एडमिट कार्ड आ जाएंगे तो आप पोर्टल पर अपडेट रहिएगा। वहीं गुजरात सरकार ने एक बड़ा निर्णय लिया है, छात्रों को राहत दी है। कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं में अब तीस प्रतिशत वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे थर्टी परसेंट, तो जिनमें आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे। एबीसीडी। ये निर्णय अगली परीक्षा से ही लागू किया जाएगा। एग्जाम पैटर्न में गुजरात सरकार ने इस तरह का बदलाव कर दिया। तो ज्यादा इंफॉर्मेशन आप ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर के चेक कर लीजिएगा। वहीं एजुकेशन पर लास्ट अपडेट देख लीजिए आप। हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग भर्ती परीक्षा की जो असिस्टेंट ऑफिसर की आंसर की थी वो जारी हो चुकी है। इसका भी पीडीएफ डाउनलोड आप एचपीपीएससी के पोर्टल पर चेक कर लीजिएगा। ओके, तो ये तो रही कुछ एजुकेशनल खबरें। देश से जुड़े कुछ और मुख्य समाचार और इंपोर्टेंट न्यूज अपडेट आपको बताना बाकी है, लेकिन फिलहाल वक्त हो चुका आज के ताजा मौसम समाचार जानने का। देखिए दोस्तों, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा समेत कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी अभी भी जारी है। पहाड़ों में भी बर्फबारी का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया। दो दिसंबर से फिर से मानसून बिगड़ेगा। तीन एवं चार दिसंबर को भी जोरदार बारिश होगी। कश्मीर में पारा अभी माइनस में चल रहा और वहीं पहाड़ों पर बर्फबारी का अलर्ट जारी है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में बारिश की चेतावनी है। अगले चौबीस घंटों के दौरान ठंड भी बढ़ेगी, जिसमें गुजरात, उत्तरी महाराष्ट्र, दक्षिण पश्चिम मध्य प्रदेश और दक्षिण राजस्थान के भी आसपास के इलाकों में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश हो सकती है और इसके कारण मतलब बारिश होगी, इस वजह से उत्तर भारत में ठंड भी बढ़ सकती है। प्रदूषण का लेवल भी कम होगा, ये मौसम विभाग का कहना है। राजस्थान में भी एक व दो दिसंबर को भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। गुजरात राज्य में भी देखिए एक दो दिसंबर को बेमौसम भारी बारिश की आशंका है और इसके चलते आईएमडी ने मछुआरों के लिए भी चेतावनी जारी की है ताकि तटीय इलाकों में मछुआरे मछली पकड़ने ना जाएं। वहीं हिमाचल प्रदेश में भी सूखी ठंड से राहत मिलेगी। दो दिन बर्फबारी होने की संभावना है। हिमाचल के छह जिलों में अलर्ट जारी किया गया। झारखंड राज्य में भी दो दिसंबर से बादल छाएंगे और बारिश के बाद सर्दी सताने लगेगी। वैसे संपूर्ण भारत का आज 30 नवंबर 2021 का मौसम पूर्वानुमान आखिर क्या कहता है, तो जानकारी के लिए बता दूं, स्काईमेट Weather की रिपोर्ट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान अंडमान निकोबार द्वीप समूह, केरल, तमिलनाडु, रायलसीमा, दक्षिण तटीय आंध्र प्रदेश, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में हल्की मध्यम बारिश की संभावना है। वहीं कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र, आंतरिक तमिलनाडु, लक्षद्वीप, तेलंगाना और दक्षिण गुजरात में भी हल्के फुल्के बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं। और सिर्फ भारत में ही नहीं, देखिए दोस्तों, ब्रिटेन में अभी अरविंद नाम का नया तूफान चल रहा और इस तूफान का कहर देखिए एक किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही है। तार टूटने से ढाई लाख घरों की बिजली गुल हो गई, पांच हजार पेड़ पौधे गिर गए, तीन लोगों की जान जाने की खबर है। ये ब्रिटेन में हालात चल रहे हैं। तो ये तो रहे कुछ मौसम के अपडेट। और वहीं पेट्रोल डीजल पर बड़ी खबर देखिए, आज के ताजा रेट की बात करें तो पेट्रोलियम कंपनियों ने आज भी रेटें नहीं बढ़ाई है। और उसके बाद पेट्रोल डीजल के रेट लिस्ट क्या चल रहे हैं तो कुछ लिस्ट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अलग अलग शहरों के रेटों की। वहीं सोने चांदी की रेट पर अपडेट देखिए, सोना आज दो सौ बयालीस रुपए महंगा हुआ और चांदी के भाव में पांच सौ तैंतालीस रुपए का उछाल देखा गया। और उसके बाद अभी सोने का रेट दो सौ बयालीस रुपए की बढ़ोतरी के साथ ही सैंतालीस हजार दो सौ बयालीस प्रति दस ग्राम चल रहा। और वहीं चांदी की बात करें तो पांच सौ तैंतालीस की तेजी के साथ चांदी अभी बासठ हजार दो सौ अड़तालीस रुपए प्रति किलो तक पहुंच गई है। ओके, तो ये रहा दोस्तों gold and silver price today news. और वहीं कोरोना से संबंधित कुछ बड़ी headlines news देखिए आप। Omicron वेरिएंट को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बड़ा खतरा बताया है, तेजी से दुनिया में फैलने की आशंका भी जताई जा रही है। WHO ने चेतावनी दी और कहा कि Omicron वेरिएंट बहुत बड़ा वैश्विक खतरा है और इसीलिए दुनिया भर के तमाम देश चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहें। वहीं देखिए, कोरोना का सबसे ज्यादा म्यूटेशन वाला नया वेरिएंट जो Omicron मिला, इस पर WHO ने इमरजेंसी मीटिंग भी बुलाई। भारत में भी इस वेरिएंट को लेकर अलर्ट जारी किया है। ये नया वेरिएंट का नाम है B point one point one point five two nine. ये दो हज़ार बीस साल में चीन के वुहान में जो कोरोना वायरस मिला ना, उसके मूल रूप से काफी अलग और खतरनाक वेरिएंट है। इसके कुछ सामान्य लक्षण क्या है आप देख सकते हैं। Omicron से जो संक्रमित लोग होते हैं उनमें बुखार आती है, सूखी खांसी चलती है, गले में खराश, थकान और मांसपेशियों में दर्द देखा जाता है। इस वेरिएंट में कितना खतरा है तो आप देख सकते हैं, इससे दोबारा इन्फेक्शन होने का सबसे ज्यादा खतरा है। कम से कम बत्तीस बार म्यूटेशन के बाद इस वायरस का नया वेरिएंट सामने आया। ये Omicron कहां मिला तो आपको बता दूं, दक्षिण अफ्रीका में सबसे पहले यह नया वेरिएंट देखा गया। WHO ने इस वेरिएंट को वेरिएंट ऑफ कंसर्न भी घोषित करते हुए Omicron नाम दिया। और अभी ये दुनिया के किन किन देशों में पहुंच चुका है तो आप देख सकते हैं, दक्षिण अफ्रीका के बाद ये Germany, Italy, Hong Kong, Australia, Netherland वगैरह अमेरिका में भी इसके कुछ मामले देखे गए हैं। हालांकि राहत की बात है कि भारत में अभी तक Omicron वेरिएंट का एक भी मामला सामने नहीं आया है, लेकिन फिर भी भारत में तीसरी लहर की चेतावनी जारी की गई इस Omicron वेरिएंट के चलते। SGPGI के डायरेक्टर बोले कि कोरोना का ये जो वेरिएंट है ये डेल्टा से भी ज्यादा ताकतवर है और इस पर अगर आप जरा से भी लापरवाही या अनदेखी करते हैं तो भारी पड़ सकती है और इस वेरिएंट की वजह से भारत में तीसरी लहर भी आ सकती है, इसीलिए सावधान रहें प्लीज दोस्तों। वहीं Omicron पर पंजाब राज्य सरकार ने भी अलर्ट जारी कर दिया। साउथ अफ्रीका समेत ग्यारह देशों से आने वाले यात्रियों की मॉनिटरिंग होगी और भले ही यात्री कोरोना नेगेटिव पाए जाए लेकिन फिर भी उनको सात दिन क्वारंटीन रहना जरूरी होगा। देश भर में Omicron को लेकर अलर्ट तो है ही, उत्तराखंड में भी बाहर से आने वालों की बॉर्डर पर ही अब जांच की जाएगी। वहीं देखिए, मध्य प्रदेश में भी महाअभियान शुरू होने जा रहा। दिसंबर तक सभी का कोरोना टीकाकरण पूरा करने के लिए सरकार एक मेगा अभियान शुरू करने जा रही है और इसलिए पहली डोज में अब सिर्फ कोवैक्सीन ही लगाई जाएगी। Bihar पटना में देखिए सेहत की चार बड़ी चुनौतियां देखने को मिल रही है। कोरोना तो चल ही रहा, साथ में डेंगू, मौसमी बीमारियां और प्रदूषण के खतरे से भी लोगों की जान को खतरा मंडरा रहा। Bihar की राजधानी पटना में एक्यूआई 402 तक पहुंच चुका है, जो कि बहुत ही ज्यादा गंभीर स्तर है। वहीं देखिए राजधानी दिल्ली में भी सरकार ने Omicron को लेकर अलर्ट जारी कर दिया। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया बोले कि कृपया भीड़ से दूर रहें। वहीं राजधानी दिल्ली में आज 30 नवंबर को अस्पतालों की तैयारियों की समीक्षा पर बैठक करेंगे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल। और जैसा कि आपको पता होगा, राजधानी में स्कूलों में भी फिर से शुरुआत हो चुकी है। हालांकि अभिभावक माता पिता का कहना कि प्रदूषण और कोरोना बढ़ रहा और इसीलिए स्कूलें खोलने का फैसला जो दिल्ली सरकार का ये गलत है। स्कूलें खुलने की बात करें तो 1 दिसंबर से महाराष्ट्र शिक्षा विभाग ने भी स्कूलों को खोलने की नियमावली जारी कर दी है, यानी कि कक्षा पहली से लेकर सातवीं तक के स्कूल जो है 1 दिसंबर से महाराष्ट्र राज्य में भी खोल दिए जाएंगे। वहीं केरल में हालात देखिए, 5000 स्कूल शिक्षकों और स्टाफ ने भी अब तक कोरोना की वैक्सीन नहीं लगवाई। कुछ धार्मिक मान्यताओं के चलते और कुछ खराब स्वास्थ्य को लेकर डर रहे लोग बाग। वहीं इधर गुजरात में देखिए, नए खतरे से निपटने की तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही है। नए वेरिएंट को लेकर गुजरात सूरत के सिविल अस्पताल में 450 वेंटिलेटर, पैंसठ मीट्रिक टन ऑक्सीजन और 2200 बेड भी तैयार कर लिए गए हैं, ताकि माना कि अगर ये नया वेरिएंट भारत में गलती से भी आ गया और संक्रमण की संख्या बढ़ गई तो लोगों को आसानी से अस्पताल में सुविधाएं मुहैया हो सके। वहीं खबर यह भी आ रही दोस्तों कि अगले 15 दिन में कोविड वैक्सीन के बूस्टर डोज पर भी सरकार कोई नीति ला सकती है, इस पर भी तैयारियां चल रही है। Omicron को लेकर केरल सरकार ने अलर्ट जारी किया कि सभी एयरपोर्ट पर हेल्थ वर्कर्स तैनात होंगे। स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया। भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना आंकड़ों की बात करें तो रफ्तार धीमी तो चल रही है। 24 घंटों में 8,309 नए मामले देखे गए, जबकि 236 मरीजों ने जान गंवाई। वहीं देखिए बड़ी खबर दोस्तों, उत्तराखंड राज्य में 7 पुलिस कर्मी एक साथ संक्रमित पाए गए और उसके बाद राज्य पुलिस में हड़कंप सा मच गया। डीजीपी ने सिपाही से साहब तक सबकी कोरोना जांच का आदेश भी जारी कर दिया। ओके, तो ये तो रही कोरोना से संबंधित कुछ बड़ी खबरें और अब मैं आपको फटाफट से देश से जुड़ी कुछ और headlines news बता देता हूं। देखिए तमिलनाडु के वेल्लोर जिले में भूकंप आया, 3.6 तीव्रता रही, गनीमत रही कि जानमाल का नुकसान नहीं हुआ। वहीं देखिए उत्तर प्रदेश में काशी विश्वनाथ धाम भक्तों के लिए तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। 13 दिसंबर को प्रधानमंत्री narendra modi लोकार्पण करेंगे और इससे पहले वहां की तैयारियां कैसी चल रही तो इसकी कुछ तस्वीरें फोटोज में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अच्छा, वहीं देखिए दोस्तों, हाल ही में एक रिसर्च रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ है कि ड्राइवर की थकान और कम नींद लेने की वजह से हाईवे पर ज्यादातर एक्सीडेंटल घटनाएं देखने को मिलती हैं। 40% दुर्घटना गाड़ियों के पीछे से टक्कर मारने के कारण होती है और जिनमें अधिकतर केस ड्राइवर को थकान की वजह से नींद की झपकी आ जाती है, इसके कारण ज्यादातर एक्सीडेंट होते हैं। वही देखिए गीता जयंती महोत्सव 2021 की हरियाणा के मुख्यमंत्री घोषणा करेंगे, 2 दिसंबर से इसका आगाज होगा। अच्छा, वहीं देखिए बड़ी खबर दोस्तों, दिसंबर से ही एटीएम से कैश निकालने के नियम बदलने जा रहे हैं। दरअसल भारतीय स्टेट bank SBI ऐसा सिस्टम लागू करने जा रहा है कि अब अगर आप SBI के एटीएम से पैसे निकालने के लिए जाओगे ना, तब आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और वो ओटीपी एटीएम मशीन में डालना पड़ेगा, तभी आपका एटीएम से पैसा निकल पाएगा। दरअसल फ्रॉड, धोखाधड़ी जैसी घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए SBI की तरफ से यह नया नियम लागू किया जा रहा है, अच्छी बात है। वहीं सरकारी नौकरी पर अपडेट देखिए, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में सात पदों पर वैकेंसी निकली हुई है। कैंडिडेट 17 सितंबर 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा 18 से 42 साल तक मांगी है। वहीं करंट अफेयर्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, संजय दत्त बने अरुणाचल प्रदेश के गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन के ब्रांड एम्बेसडर। तीन दिसंबर को आएगा ट्रिपल आर का ट्रेलर। अरुणाचल प्रदेश के नामकरण के 50 साल पूरे होने के मौके पर गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन होने जा रहा है और इसका ब्रांड एम्बेसडर इस बार संजय दत्त जी को बनाया गया। वहीं शेयर मार्केट पर बड़ा अपडेट देखिए, सेबी ने शेयर बाजार में इस बड़ी कंपनी पर बैन लगा दिया है। तकरीबन साढ़े सैंतालीस लाख रुपए का जुर्माना भी भरना पड़ेगा। दरअसल सेबी ने ARSS infrastructure projects limited company पर और छह लोगों पर कैपिटल मार्केट से एक साल तक का बैन लगा दिया। इसके साथ ही शेयर बाजार रेगुलेटर ने कंपनी पर सैंतालीस लाख से भी ज्यादा का जुर्माना भी लगाया। वहीं देखिए दोस्तों हालात कि ठेके के काम किस तरह से होते हैं सरकारों में। उत्तर प्रदेश में विकास का पुल 12 साल में ही ढह गया। उन्नीस में तो मुलायम ने इसकी नींव रखी थी, 2009 में मायावती ने इसका उद्घाटन किया था और 2021 योगी राज में तो ये पुल धड़ाम से गिर गया। मतलब महज 12 साल ये पुल चला, इसके बाद दो किलोमीटर लंबे पुल का सत्तर फीट हिस्सा गिर गया। हालांकि गनीमत रही दोस्तों कि इस हादसे के दौरान लोगों की जान नहीं गई। हालांकि उस दरमियान एक कार पुल पर चल रही थी तो वो बीच में ही अटक गई, इसके कारण कुछ लोगों को चोटें वगैरह आई, लेकिन जान माल का नुकसान नहीं हुआ। वह देखिए गुजरात में रिवर फ्रंट डेवलपमेंट को लेकर उनतालीस करोड़ रुपए से निकल जाएगी तैंतीस किलोमीटर लंबी तापी नदी। दोनों किनारों पर सड़क, पार्क, वॉकवे एवं मनोरंजन की सुविधाएं भी मिलेगी। नदी का इस तरह से विकास करने की तैयारी कर रही है सरकार। वहीं एक विडंबना भरी खबर देखिए आप, नियति के आगे सब बेबस हैं। एक डॉक्टर जो हार्ट अटैक के ही मरीज का इलाज कर रहे थे, लेकिन उनके इलाज के दौरान ही डॉक्टर की खुद की कार्डियक अरेस्ट के चलते जान चली गई। थोड़ी देर बाद पेशेंट भी चल बसा। डॉक्टर की उम्र अभी 40 साल महज है। ये तस्वीर भी आप देख सकते हैं। ईश्वर दोनों की आत्मा को शांति दे। लेकिन मतलब क्या ही विडंबना देखिए आप, नियति को कोई नहीं बदल सकता। जो हार्ट के पेशेंट का उपचार कर रहा था वही डॉक्टर हार्ट की ही वजह से अपनी जान गंवा बैठा। वो कहते हैं ना कि होनी को कौन टाल सकता है। ओके, तो इसी कड़ी में दोस्तों ये आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें ये खत्म होती हैं। और हाँ, मैं आपको बता दूं, आप हमारी dls news की तरफ से जीत सकते हैं एक शानदार सरप्राइज गिफ्ट है। इसके लिए आपको लिखना है सवाल का जवाब इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कि दोस्तों नए साल 2022 में फरवरी का महीना कितने दिन का होगा, 28 का या 29 का। Let me know in the comment box how many days will the month of February in 2022। जो लोग इस सवाल का सही जवाब इस वीडियो के नीचे कमेंट में देंगे ना, वो रैंडमली सेलेक्ट होने पर आप हमारी dls news टीम की तरफ से जीत पाएंगे एक शानदार नया मोबाइल फोन तोहफे के रूप में। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करना, शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप। और हाँ, आप हमारे चैनल dls news को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स और काम की खबरें तुरंत आपके मोबाइल पर मिलती रहेगी। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।